हाई फ्रेंड़्स, वेलकरन चैनल फैट कानिशा तो डोस्तो अक्सर भाहर आते जाते ट्रैवलिंग के समय में, रात के समय में, देन के समय में यदि आपको सफेद उलू दीखाई देता है तो भगवान आपको क्या संखेद देना जाते है चलिए जानते दोस्तो इस वीडियो के मात्यम से तो दोस्तो ये जानने से पहले मेरी चैनल को सब्सक्राइब आउश्य करे बेल अकोन प्रेस करके All बटन पर क्लिक जरूर करे तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो से तो दोस्तो सफेद उल्लू का देखना क्या संकेत होता है ये जानने से पहले उल्लू के बार में कुछ रोचक बाते जानते है जिया दोस्तो हमारे देश में उल्लू शब्द का प्रयोग अक्सर मुर्ख लोगों के लिए किया जाता है उल्लू एकमत्रहिसा पक्षी है जो नेले रेंग को देख सकता है लेकिन क्या आप जानते है कि उल्लू की गिंती दुनिया के सबसे बुदिमान पक्षियों में होती है और इंदुधर में इसे देवी लक्षमी का वाहन भी कहा जाता है दोस्तो उल्लू की नज़रे इतनी तेज होती है जैसे आखों में कैमेरा फिट करके रखा हो जी हा दोस्तो उल्लू के पास शक्ति साली पंजय होते है जिने तैलन्स कहा जाता है और वे इनका उपयोग अपने शिकार को पकडने और मारने के लिए करते है दोस्तो उल्लू की गरदन लंबी और लचली होती है वे अपने सीर को 270 डिगरी लगबग पूरा चकर खुमा सकते है जीहा दोस्तो अधिकांशी उल्लू की आखे पीली होती है उल्लू अपनी आखे नहीं हिला सकते है अगर कोई चीज उनके सामने सीधी नहीं हो तो उन्हें उसे देखने के लिए अपने सीर को घुमाना पड़ता है जीहा दोस्तो उल्लू अपनी आखों के करीब की वस्तो को सपष्ट रुस्प से नहीं देख सकते है लेकिन दूर की वस्तो को देख सकते है तो दोस्तों कुछ उल्लू के चेरे दिल के आकार के होते है जिया दोस्तों है ना दिल चस्प और रोचक बाते उल्लू के बारे में यदि दोस्तों इस तरह का उल्लू यानि की सपेद उल्लू आप देखते है दिन हो रात हो कभी भी आप सपेद उल्लू को देखते है तो भगवन हमें क्या संकेत देना चाते है जिया दोस्तू शास्त्रों के अनुसार यदि रात के वक्त सपेद उल्लू दिखाए देता है तो समझ लिजे कि आपकी मनोकामना पूर्ण उले वाली है माना जाता है कि यात्र के दोरान उल्लू की आवाज सुनाए देने मातर से ही भग्यदय होता है और सभी काम आसानी से संपन हो जाते है दोस्तो सौबाग्य का प्रतीक रात के समय उल्लू का दिखना आपके लिए शूब हो सकता है दोस्तो उल्लू का सौब बागय का प्रतिक माना जाता है शासर के अनुसार उल्लू के दिखने मातर से ही आपकी जीवन में अच्छी खबरे आने लगती है साथ ही आपके कई अधुरे काम पूरे हो सकते है दोस्तो सकरात्मक समाचार का संखेद सफेद उल्लू को देखना अक्सर आने वाली अच्छी चीज़ों के शगुन के रूप में देखा जाता है यदि आप किसी कठिन दोर से गुजर रहे हो तो संभो है कि उल्लू का दिखना सकरात्मक समाचार का संकेत हो सकता है आपकी स्तिती के समय के बाद बदल सकती है दोस्तो आपकी स्तिती समय के साथ बदल सकती है दोस्तो जब भी आपको दिनो रात हो सफेद उल्लू दिखाई देता है तो मनी मन ग्यारा बार जैस्री महालक्षिम नमा इस मंत्र का जाप अवश्य करे और मनी मन अपनी मनो कामना की प्रार्थना करे दोस्तों ये करने से आपके समय अच्छा वी देगा दोस्तों इस तरह से ये मंतर जाप करने से महालक्षमी आपके उपर प्रसन्न होंगी और आपके तुरंद काम बनने शुरू हो जाएंगे तो दोस्तो इस तरह से सपेद उल्लू देखने का मतलब है बहुती शूब होता है अच्छा समाचर आने वाला है आपकी सभी काम बनने वाले है तो दोस्तो आपके उडियो कैसा लगा अच्छा लगा हो तो लाइक चार और कमेंट्स जरूर किजेगा और कमेंट्स में जैसरी म अलक्षमिनमा आश्य लिखेगा धन्याद्ट